अगर आप सिल्वर माइक्रो में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करे, कहां पर सेलिंग करे और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 12 जुलाई 2023, टाइम हो रहा है रात के बारह बज के चौवालीस मिनट और आज दिन है Wednesday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी सिल्वर माइक्रो की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे सिल्वर माइक्रो की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है अगस्त का। सिल्वर माइक्रो जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग इकहत्तर हजार दो सौ सात रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है अठहत्तर हजार आठ सौ अट्ठासी रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है सड़सठ हजार पाँच सौ अड़सठ रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव, इन सारी बातों का असर सिल्वर माइक्रो के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपोर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट 70,034 रुपीस, दूसरा सपोर्ट 69,063 रुपीस और तीसरा सपोर्ट सड़सठ हजार छह सौ उन्नीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है।
पहला रेजिस्टेंस 71,877 रुपीस, दूसरा रेजिस्टेंस 73,002 रुपीस और तीसरा रेजिस्टेंस चौहत्तर हजार एक सौ इक्यासी रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है और अगर डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क एक हजार एक सौ तिहत्तर रुपये और रिवॉर्ड छह सौ सत्तर रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस इकहत्तर हजार दो सौ सात रुपये से एक हजार एक सौ तिहत्तर रुपये नीचे यानी सत्तर हजार चौंतीस रुपये के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा इकहत्तर हजार आठ सौ सतहत्तर रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा तिहत्तर हजार दो रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा उनहत्तर हजार आठ सौ उनसठ रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी सत्तर हजार चौंतीस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप उनहत्तर हजार तिरसठ रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, सेल ऑन राइज की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क छह सौ सत्तर रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड ग्यारह सौ तिहत्तर के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस इकहत्तर हजार दो सौ सात रुपये से छह सौ सत्तर रुपये ऊपर यानी इकहत्तर हजार आठ सौ सतहत्तर रुपये के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा सत्तर हजार चौंतीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा उनहत्तर हजार तिरसठ रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा बहत्तर हजार सत्तावन रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी इकहत्तर हजार आठ सौ सतहत्तर रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप तिहत्तर हजार दो रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और अभी मेजर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का ध्यान जरूर रखें। ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव रहेगा। सेल ऑन राइज करके चले, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में सेल साइड टारगेट 70,034 रुपीस और 69,063 रुपीस और 67,619 रुपीस के आसपास देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान न हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखे और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करे। अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करे, उसके बाद ही ट्रेडिंग करे। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।